जैस्री कृष्ण में तो फिर एक बार बहुत-बहुत हारदिक स्वागत है आप सभी का आज हम बात करेंगे दैनिक राशिफल की दैनिक राशिफल में आपकी राशी के आज के राशिफल की चर्चा करेंगे ये राशिफल चंदराश पर अधारित है यानि मून साइन पर जिन लोगों को अपनी राशी नहीं पता है वो लोग अपनी जन्वकुनली में ये देख लें कि चंदरमा उनकी किस राशी में है जिस राशी में चंदरमा है वो ही उनकी राशी है जिनके पास जनकुली नहीं है वो अपने नाम के पहले अच्छर से अपनी नाम राशी जान सकते हैं और ये राशिफल अपनी नाम राश से देखवा सुन सकते हैं तो चलिए मित्रों आज के राशिफल को जान लेते हैं आज का राशिफल कैसा रहेगा आपका आज का दिन प्रेम, स्वास्त, धन, नौकरी और व्यापार से समंधे सभी बाते करेंगे आज के राशिफल में अगर आप आर्थिक तंगी से गुजर रहे हैं तो ध्यान दें आएका कोई नया स्रोथ मिल सकता है और आज आपके दोस्त और रिष्टिदारों से मिलने का समय निकाल सकते हैं नए लोगों से मिलें ताकि आप जान सकें कि दुनिया में आपके लिए कितने नए अफसर हैं आपको सफलता मिलने वाली है बस आप सही समय का इंतिजार करें आज कोई बड़ा निना लेने के लिए पूरी तरह सोच समझ कर लें और भविश्य की योजनाएं बनाएं पार् का नए अनचरिया भी मिल सकता है नई संभावनाओं के लिए अपनी आखों को खुला रखें नए अफसरों को अंदेखा ना करें आज आप उन लोगों से मिलेंगे जिनके आप बहुत करीब हैं आपका प्रेमी या प्रेम का आज आप से सम्मंद मधूर रखेगा आज कई प्रकार की गत्विधियों में बेस्त रह सकते हैं और फाइदेमंद कॉंटेक्ट बनेंगे दिन चर्या को विवस्तित बना कर रखें आलस और लापरवाही की बज़े से कई काम रुख सकते हैं और कुछ गलतियां भी हो सकती हैं किसी भी खास फैसले के लिए अनुभवी ब प्रत्रा करनी पड़ सकती है जो की लापदायक रहेगी और मान सम्मान और प्रत्रिष्ठा को बल मिलेगा करियर कारोबार के अपसर बढ़ेंगे महत्वपूंड जनाओं और प्रियासों को गती मिलेगी प्रिशाशनिक प्रियाशों में तेजी आएगी आर्थिक उप्लब पुद्सर समरेगा आर्थिक मामलों में सुपता बनी रहेगी धैरे से काम लेंगे भावुक विश्यों से बचें रिष्टो में धैरे और संतुलन बनाएं तारकिता पर जो रहेगा परिजनों के सला से निरणाय लेंगे प्रेम के मामले पच्च में रहेंगे नो बल अपनों का सही योग पाएंगे, खान पान का ध्यान रखेंगे, पिछले कुछ समय से रुके हुए और अटके हुए काम पूरे होंगे आज के दिन आपके, आपका इप्रकार की गत्विधियों में बैस्त रहेंगे और सामाजिक दारा भी आपका बढ़ेगा, इस समय दिन चर परबर्ति लोगों की गलत सला आपको आपके लच्च से भटका सकती है, अपने हुनर और काम करने के तरीके से कारे छेतर में अपनी छबी आज के दिन सुधार सकते हैं, वहीं कुछ जात्कों का स्थान परिवर्तन भी आज के दिन हो सकता है, पारिवारिक जीवन में मिले परणाम प्राप्त होंगे, आज के दिन अपने दायत्तों को पूरा करने के लिए आप आगे आएंगे, आपका जुकाओ आज कुछ हद तक अध्यात्मिक्ता की गोर रहेगा, आप किसी धार्मिक गत्मिधी में सामिल भी हो सकते हैं, या किसी तीर्त की आत्रा भी कर सकते है दिमाग को सांत रख कर दिन बिताएं तो रहत महसूस होगी, उस दिनों से आपके कारेच्छित्र में चीजें आपके अनुशार नहीं चल नहीं थी पर अपको सुधाराने की उमीद है, आपको याद रखना होगा कि कारेच्छित्र के सही योगी मित्रों के साथ मैत्रू प चीजे भी बना सकते हैं, और कुछ जात्कों को किसी दोस्त्यार इस्तेदार के घर काम के सिलसले में आज जाना पड़ सकता है, बेरोजगार लोगों को आज के दिन रोजगार मिले की संभाव ना है, करियर कारोबार बेहतर बना रहेगा, कारोबारी चर्चाओं में सफल हो प्रवंदर प्रसासन से लाब होगा, बरिष्टों का साथ और विश्वास बनाए रखें, योजणाओं को गती मिलेगी, महत तो पूंडो जनाए आगे बढ़ाएंगे, जिम्मेदारियां बढ़ सकती हैं, अपसरों में ब्रद्धी होगी, प्रतिस परदा में सफलता पाएंगे, पैतरक कारे बनेंगे, आप अपने करियर में जो कुछ भी चाहते हैं, वो सब कुछ आज आपके रास्ते में इपनी इच्छा सकती के बलबूते किया है, वो सब आपको उसका फाइदा मिलेगा, ये समय थोड़ा कठिन परिश्त्रम के बाद ही आपको सफलता देगा, तो कठिन परिश्त्रम के फल का आनंद लें, ब्यापारी कलोनिया टेक्स अमंधिते मामलों में कुछ समस्यां की कोशिस करें, काम का आज को लेकर की गई नजदी की यात्रा आपके भविश्य का दवार खुलेगी, आज आपके लिए बहुत सारा काम है, बेस्त रहेंगे, जल्दी के चकर में अपने किसी सुपचिंतक को नाराज कर सकते हैं, तो नम्र बने रहें, आपकी सकारात मक्ता के कारण ने अपसर मिलेंगे, धीरज रखें, बदलाओ तो आपके जीवन में भी होना ही है, आपका दिन विस्ता से भरा रहेगा, परिवार की किसी बड़े काम के निप्टारे की जिम्मेदारी भी आपको मिल सकती है, समाज में मान सम्मान बढ़ेगा, आप दिन गुजरन थोड़ी डामा डोल रहेगी, लेकिन आप इस इस्तिती से आसानी से निपट लेंगे, अपने सीनिर अधिकारियों से मधुर सम्मन्द बना कर रखें, आपकी कारण सैली बहुत अच्छी है, फिर भी कई बार लोगों को आपकी बातें चुप जाती है, इससे आपका ही आर् पढ़ाएंगे, आपकी पदोनतिय अवेतन ब्रधी की संभावना विभविस्य में बन सकती है, पारिवारिक सदस्यों और मा के साथ सम्मन्द मजबूत होंगे, मान सम्मान में ब्रधी होने से प्रशनता मिलेगी, स्वास्त अच्छा रहेगा, सरकारी काम का आज भी पढ़ी टेंसन देखने को महस्त मिल सकती है, परन्तो आप अच्छी तरह दिक कारी कर सकेंगे, आपकी कारी के प्रतिनिष्ठा लंबे समय बाद आपको लाब दायक साबित होगी, आपका दिन उस्था बर्धक होगा, आज इस बात की काफी संभावना है, कि आपको काम से सम अंधित थोड़ा तनाव जेलना पड़े, साम में दोस्तों से मुलाकात के वास सारी परिशानी ठीक हो जाएगी, वैभाईक जीवत सुखद और खुश्णुमा रहेगा, प्रेम समंधों में एक दूसरे की भावनाओं का सम्मान करना जरूरी है, जो किसी के सास समंध में है उनके सम्मद मतूर होंगे, जो अकेले हैं, उन्हें कोई साथी आज के दिन मिल सकता है, सह करिमियों और बरिश्टों से मिला सहयोग आपके उत्साह में इजाफा करेगा, खाली समय में आज अपने जीवन साथी से दूर नहीं रह पाएंगे आप, सिंगल लोगों को किसी ख परशन का केंद्र बने रहेंगे, आज आपकी तारीफ होगी, पार्टनर के साथ ज़्यादा समय बिताने की कोशिस करेंगे, स्वास्त ठीक रहेगा, ठकान की वज़े से सालीरिक और मानसिक तनाव थोड़ा बहुत रह सकता है, और आज का दिन कोई नया स्वास समन्धी कार प्रकम सुरू करने के लिए अच्छा है, यानि आप योग जिम बगरा जाने की तियारी कर सकते हैं, जाना सुरू कर सकते हैं, अपने खाने का विश्यश ध्यान रखें, और आज से नियमित रूप से एक्सरसाइज सुरू कर सकते हैं, आपको ये समझना बहुत जरूरी है क अच्छी मानसिक सिहत के लिए स्वस्षरीर का होना भी बहुत आवश्यक है, नहीं तो परिशानिया हो सकती हैं, तब से अच्छा उपाय आज के दिन ये है कि आप दिन की जो सुरू आत है, वो एक्सरसाइज योग या ध्यान से करें, इससे आप मानसिक रूप से सांत और स राणायाम करें, स्वस्दिन चर्याप नाएं, तलेब उनी भोजबदार्थों से दूर रहें, तो मित्रों आज मैंने आप से आपकी राशी के राशी फल के बारे में कुछ चर्चा की, ये राशी फल सामाने राशी फल है, ये सभी जातकों पर पूर्ण रूप से प्रभा करता है, आप सभी स्वस्त रहें, आईश्मान रहें, धनवान रहें, ऐसी मेरी श्री कशन भावान से प्राहतना है, जै श्री कशन